Hey friends, welcome to Toppers Work. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्किल इन्हांसमेंट कोर्स। ये जो पेपर है दोस्तों, इसका प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन पेपर। सो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है दोस्तों, हेरिटेज को डिफाइन कीजिए एंड एक्सप्लेन कीजिए कि heritage conservation should be a priority. विरासत को परिभाषित कीजिए और विरासत को संरक्षित करना हमारी प्राथमिकता क्यों होनी चाहिए, ये भी बताना है आपको। दो क्वेश्चन है इसमें। क्वेश्चन नंबर टू है, discuss briefly how the various national acts have aided in heritage preservation. हमारी विरासत के संरक्षण में विभिन्न प्रकार के राष्ट्रीय अधिनियमों का विवेचना कीजिए। जो बहुत सारे एक्ट्स बनते रहते हैं ना, उसके बारे में। Can history and heritage be seen as similar, discuss with example. आपको क्या लगता है जो इतिहास और जो विरासत है वो समान है? आपका जो भी आंसर है, हाँ ना व्हाटएवर, आप उसको किसी एग्जाम्पल या फिर उदाहरण के साथ उस चीज़ को डिस्कस कीजिए। आपको एग्जाम्पल भी देने हैं दोस्तों इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the significance of festival and fairs in understanding our cultural heritage. क्या आपके अनुसार पर्व एवं मेले हमें अपनी सांस्कृतिक धरोहर को समझने में सहायक है? ऑब्वियसली है। सो, आपको ये आंसर करना है। ये और मैं आया है दोस्तों, आप उसके अलावा या फिर आप ये भी आंसर कर सकते हो। Define and discuss with example historical tourism. ऐतिहासिक पर्यटन को परिभाषित करते हुए उदाहरण सहित विवेचना कीजिए। यहाँ भी आपको एग्जाम्पल मांगा है दोस्तों, ये एग्जाम्पल देना मस्ट है। एंड फ्रेंड्स, हम जब भी अपने पेपर्स के लिए प्रिपेयर करते हैं तो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर हमें ज़रूर देखने चाहिए। एंड अगर हमें चार पाँच साल और के पेपर्स मिल जाए, अलग अलग ईयर्स के चार पाँच साल के, तो वो और ज़्यादा हमारे लिए बेनिफिशियल होता है, क्योंकि जितना ज़्यादा हम क्वेश्चन पेपर देखेंगे अलग अलग ईयर्स के, उतना ज़्यादा हमें आइडिया होगा कि हमें क्या पढ़ना है। क्योंकि सब कुछ नहीं पढ़ना होता, क्या पढ़ना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है ग्रेजुएशन और मास्टर में। सो क्वेश्चन पेपर देखने से आपको वो चीज़ पता चलेगी कि आपको क्या पढ़ना है, क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं, क्वेश्चन का क्या ट्रेंड है। सो फ्रेंड्स, ये सभी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं हमारे चैनल पे। सो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें एंड बेल आइकन तो प्रेस करना ही है दोस्तों। So please do it. Next question देखते हैं। How is the Nagara style of temple architecture different from the Dravida style of temple architecture? Discuss giving two examples from each. Nagar जो मंदिर कला शैली थी अपने समवर्ती दक्षिणी शैली से किस प्रकार भिन्न है, दोनों शैलियों से दो दो उदाहरण लेते हुए चर्चा कीजिए। जैसे हमें पता है कि नागरा स्टाइल जो था वो नॉर्थ इंडिया में प्रैक्टिस हो रहा था, द्रविड़ा जो है वो साउथ इंडिया का था, उधर इस स्टाइल के आर्किटेक्चर बन रहे थे। तो आपको वो बताना है कि दोनों कैसे अलग थे, है ना। गर्भ, गर्भगृह होता था, काफ़ी सारी चीज़ें होती थी, आपको वो बताना है दोनों में। एंड आपको एग्जाम्पल भी देने हैं दोस्तों, ये मत भूलना, आपको एग्जाम्पल देते हुए ये चीज़ बताना है, डिफ्रेंशिएट करना है। Next question, are museums relevant in understanding our past? हमारे अतीत को समझने के लिए संग्रहालय कहाँ तक सक्षम है? आपका जो भी व्यूज़ है आपको वो लिखना है इसमें। एंड फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल है and you are liking this video, so please hit the like button. Next question देखते हैं, Why do heritage sites fall prey to vandalism during the times of war and conflict? युद्ध एवं संघर्ष के समय में विरासत के स्थलों का कला विध्वंस क्यों किया जाता है, आपको वो बताना है। एंड फ्रेंड्स, अगर आप और भी किसी सब्जेक्ट से क्वेश्चन पेपर ढूंढ रहे हो, अमेरिका, यूरोप, इंडिया के अलग अलग जो पेपर्स हैं वो सब आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सो Toppers Work के प्लेलिस्ट को चेक करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शॉर्ट नोट से दोस्तों, चार ऑप्शन है, दो आपको अटेम्प्ट करने हैं। इनटेंजिबल हेरिटेज, अस्पृश्यत विरासत, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, विविधता में एकता, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, इंडिया में जो है यूनिटी इन डाइवर्सिटी है। सो थर्ड है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण। एंड जो लास्ट है दोस्तों वह है रेड फोर्ट, हमारा लाल किला। सो, ये था फ्रेंड्स हमारा आज का video. See you soon in the next video with a new question paper analysis. Thank you.